चैलेंजेस आते हैं और कभी-कभी तो ऐसा लगता है कि अब तो मेरा ना रहना रहने से ज़्यादा बेहतर है। अ, किसी सिविल इंजीनियर ने ट्रेन से कूद के जान दे दी या कोई गंगा जी में कूद गया या उसने सुसाइड कर लिया, और जब उनका बैकग्राउंड आता है तो मालूम होता है वो अच्छी फैमिली से बिलोंग करते हैं, अच्छे एजुकेटेड है। कि सोसाइटी में पहला मैसेज तो यही देना है कि हारना नहीं है, कुछ भी हो जाए। अचानक से हादसा हुआ और मैं बिल्कुल ज़मीन पर आ गया। मैंने मैम जाना कि ईश्वर ने मुझे दिखाया है कि दुख एक सीमा तक होता है, उसके आगे उस दुख नहीं होता है। अगर हम अपने मन में ठान लें कि हाँ करना है, मैम कैंपस आने के बाद, मेरे एक्सीडेंट के बाद एक्चुअली आपको बताऊँ, सर कोई रास्ते बचे नहीं थे, तो एक सर्टेन वे चाहिए थी जिससे कि अपना फ्यूचर को मैं अपना आगे ले जा सकूँ। जेएनयू ही एक अकेला ऑप्शन था। जेएनयू के का मैंने पहला एंट्रेंस दिया, उसमें मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। देन मैंने दोबारा से जेएनयू का एंट्रेंस दिया सेम ईयर और सिलेक्शन हो गया। मैंने सर ट्वेल्थ में मैं सीबीएसई बोर्ड से फेल हुआ, तो मैंने यूपी बोर्ड से दोबारा ट्वेल्थ कर लिया। मैं पहली बार मैंने प्री दिया, उसमें फेल हुआ, मैंने दोबारा प्री दिया, मैं उसमें पास हो गया।
<laughs>
तो मैम चैलेंजेस तो आते हैं, लेकिन अगर हार गए और ये मन में बैठ बैठा लिया कि हम हार गए हैं, तो हम हकीकत में हार गए हैं। और जब तक ये मा अब अब ये मान लेंगे कि नहीं आप हार ही नहीं सकते हैं, कितना जाएंगे।
सच है।
अब मैं मेरे अपनी लाइफ का पर्सनल एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूँ। हाँ, आप भी फिलोसफी के टीचर हैं और मैं थोड़ा फिलोसफी में भी बिलीव रखता हूँ। मैं जब भी आंखें बंद करता हूँ और इस ईश्वर से जब बात करने की कोशिश करता हूँ, उनसे यही पूछता हूँ कि ये जीवन क्यों है, मैं क्यों आया, मेरी इतनी अच्छी ज़िंदगी थी, जैसी भी थी, जो भी कंडीशंस के साथ मैं अपना जी रहा था, अचानक से हादसा हुआ और मैं बिल्कुल ज़मीन पर आ गया। और उसके बाद मैं आज मैं उस ऊंचाई पर बैठा हूँ जो कि मैंने खुद से बनाई है और जिसे भारत की 140 करोड़ की जनसंख्या संभाले हुए हो। मैंने मैम जाना कि ईश्वर ने मुझे दिखाया है कि दुख एक सीमा तक होता है, उसके आगे उस दुख नहीं होता है। और जो सक्सेस है उसकी भी एक लिमिट है, तो शायद अभी मैं जा रहा हूँ ऊपर ही, तो अभी लिमिट मुझे नहीं पता है, अभी मैं सीख ही रहा हूँ। लेकिन उस दुख से और इस सुख से मैं खुश हूँ मैम, लेकिन मैं सेटिस्फाइड हूँ। मेरे अंदर ये नहीं कि अब मुझे और भी बहुत कुछ चाहिए, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए। जो मुझे मिला है मैं खुश हूँ और आगे मैं सीख रहा हूँ और जो भी और कुछ सीखने के लिए मिलेगा मैं कोशिश करूँगा उसको भी अच्छी करने का।
आप बहुत ऊंचे जाएंगे।
जी मैम।
पता है परेशानियां आती हैं, लेकिन आप देखोगे ना अक्सर लोग पता है कैसे हो जाते हैं, बुसबुसे।
जी मैम, जी। जी।
बुसबुसा शब्द सुना है?
हाँ, हाँ मैम, हाँ।
हमारे हरियाणा में चलता है बुसबुसा होता है ऐसे,
जी, जी। हाँ, मतलब कुछ नहीं कर रहे हैं, उदास से उदास से बैठ गए, किसी से बात भी नहीं कर रहे, गुमसुम।
कुछ नहीं कर रहे, दुख मतलब किसी से बात नहीं कर रहे, घर वाले उनसे पूछ रहे हैं कि बेटा खाना खाओगे, मुझे नहीं खाना खाना, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरा यूपीएससी का सिलेक्शन नहीं हो रहा, मेरा प्रीलिम्स नहीं क्लियर हो रहा, पता है कितना पढ़ना पड़ता है, पता है क्या करना पड़ता है?
जी, जी, जी।
अब वो जो मिल रहा है ना उसमें फट रहे हैं।
जी, जी, बिल्कुल मैम।
अब ऐसे में आप, अब मुझे नहीं पता उनमें अ, वो उनको किस चीज़ की कमी महसूस होती है, लेकिन मुझे लगता है सबसे ज़्यादा जो कमी महसूस होती है ना वो एक अपने पे विश्वास की है, है ना?
हाँ मैम, आप जी मैम, जी।
जो आपने दिखाया है।
हम अपने से विश्वास की कमी तो एक होती है और मैम सबसे बड़ी अ, चीज़ ये होती है कि जो कोई भी एस्पिरेंट हो या कोई भी हो, एस्पिरेंट ना भी हो, एक नॉर्मल सिटीज़न हो, हमारे सोसाइटी की सबसे बड़ी समस्या ये है कि हम हमेशा दूसरों को देखते हैं। हम हमेशा मैम आपने ये नहीं किया, आपने मैम ये खोल लिया, आपको मैम और थोड़ा ये करना चाहिए, वो करना चाहिए। मैं ये नहीं देखूँगा कि मुझे क्या करना। और जिस दिन हम अपने आप को देखने लगेंगे, अपने रास्ते खुद बनाने लगेंगे, तो आप यकीन मानिए कि वो रास्ता सिर्फ आपका नहीं है, आपके पीछे लाखों लोग हैं जो उस रास्ते को फ़ॉलो करने वाले हैं।
अरे आप अभी देखो ना, आपके रास्ते को बहुत लोग फॉलो करें।
<laughs> जी मैम, जी।
ये एक ऐसी इंस्पिरेशन है कि अ, जब एक, एक आदमी राह बना देता है ना,
जी।
तो उसके बाद इ-, इ-, बाकी लोगों में ना विश्वास जमता है।
जी मैम।
जैसे जितने भी हमारे ऐसे दोस्त हैं जो जिनके अंदर किसी भी तरीके की डिसेबिलिटी है, आज आपने ना उनको एक राह दिखा दी कि यार डिसेबिलिटी अपनी जगह है, लेकिन अगर इंसान कोशिश करे, हिम्मत बनाए रखे, तो वो सफलता को पा सकता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो आप ये जो है ना हमारी ये जो मैसेज है, ये भी उन बच्चों के लिए है कि हिम्मत नहीं हारनी, है ना?
बिल्कुल मैम। बिल्कुल, बिल्कुल।
एक बार बता दीजिए उन लोगों को कि हिम्मत नहीं हारनी है कैसे भी।
हिम्मत तो हारनी नहीं है, दिक्कतें आएँगी, चैलेंजेस आएँगे और हम लोग मैम चैलेंजेस जब आते हैं तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि हम उनको अपने आप को बचाने ल-, बचाते हैं कि हमसे कैसे होगा। सिलेक्शन होने के बाद में बहुत सारे कैंपस के बच्चे और बाहर से भी बच्चे आए, उन्होंने, उनका ये यही सवाल था कि आपने एमए करते हुए, बैचलर करते हुए, जेआरएफ निकालते हुए यूपीएससी कैसे निकाल दी। तो मैंने उनको बताया कि मैंने अपना रास्ता खुद बनाया, मैंने अपना टाइम शेड्यूल बनाया, मैंने अपना स्ट्रेटजी बनाया, मैंने अपना पीयर ग्रुप ऐसा बनाया कि बस मुझे वही लोग मिले जो कि मेरी प्रिपरेशन में काम दें। मुझे अगर मेरे दोस्त मिले तो वो मुझे करंट अफेयर्स की दो बातें बता के ही जाए, ऐसा मेरा पीयर ग्रुप बनाया।
बहुत सही।
और मैम ये मैंने अपना खुद से रास्ता बनाया। अब बहुत से बच्चे आते बोलते हैं कि सर ट्रिक बता दीजिए कि दोनों कैसे करें।
<laughs>
तो मैंने बोला भैया अपना ट्रिक आपको खुद बनाना होगा, मुझे आप बिल्कुल फॉलो मत करो। मैं यही कहता हूँ कि मैं दुनिया को ये बता रहा हूँ कि अपने रास्ते खुद से बनाने हैं और मैंने अपना ये रास्ता बनाया। मेरी कंडीशंस अलग हैं, मेरे चैलेंजेस अलग थे, तो मेरा रास्ता ये था।
आपकी कंडीशंस अलग है, आपके रास्ते अलग हैं, आप अपना रास्ता खुद बनाइए। और मैम रास्ता अगर अच्छा होता है, नीयत साफ़ होती है, भगवान पे भरोसा होता है, तो मंजिल ज़रूर साथ मिलती मैम ज़रूर मिलती है, मिल ही जाती नहीं, मिलती ही है।
मिल ही जाती है। मिलती ही है।
जी मैम।
बहुत बढ़िया। नहीं, ये मुझे बहुत अच्छी बात लगी कि आपने पोस्ट ग्रेजुएशन करते करते यहाँ पे एग्ज़ाम दिया है।
जी मैम।
मतलब मेरी भी जो पहल है वो यही है कि बच्चा ना ऐसे खाली हाथ ना जाए।
जी मैम।
ये और ये यूपीएससी की तैयारी ऐसी अनप्रेडिक्टेबल हो गई है ना, ये वाला देखा हमने कितना अनप्रेडिक्टेबल हो गया है। तो ऐसे अनप्रेडिक्टेबल माहौल के अंदर
इस बार का तो पेपर भी मैम आपने देखा होगा, आपने तो देखा ही।
बहुत मुश्किल अलग सा है और सीसैट तो अलग ही <laughs>
मैम मेरा इंटरव्यू चल रहा था जब साढ़े पाँच बज रहे थे, ट्वेंटी एट का संडे का बात है, तो एक बच्ची है जी की है, मेरी जूनियर है, वो आई मेरे पास और आके यहाँ बैठी और पेपर रखा और एकदम जैसे आपने बोला ना कि एकदम मायूस से बच्चे हो जाते हैं, उस तरीके से आके बैठ गई और बोले कि भैया पेपर देखो। तो मैंने पेपर देखा और फिर मैंने पेपर रखा, मैंने उसको पानी पिलाया, उसके लिए फिर मैंने फिर चॉकलेट मंगाई, मतलब कोई बात नहीं, हम लोग फिर से एक आप फिर से एक शुरुआत करते हैं, अभी कोई बात नहीं, आप एग्ज़ाम दे के आए हो, शाम को खाना खाओ, सुबह आराम से इसको चेक करना, जो जहाँ जहाँ मिस्टेक्स की है
प्लान्स बना रखो। इम्प्रूव करना।
उनको एनालाइज करना है और फिर उन पे काम करना है। आपको अपना क्राइटेरिया सेट करना है कि आपको क्या चाहिए। मुझे पता है सर कि मैं पर्सन विद डिसेबिलिटी हूँ, मेरे क्राइटेरिया बहुत छोटे हैं, मुझे 200 से 200 में मैम ओनली 60 टू 70 के बीच में मार्क्स चाहिए, तो मैं मैं 100 मार्क्स के लिए प्रिपरेशन क्यों करूँ?
सही बात है।
मेरा 60 टू 70 जब सिलेक्शन हो रहा है तो मैं उतना ही अपना प्रिपेयर करूँगा और मैंने वही अपना स्ट्रेटजी बनाया। मैं हर एस्पिरेंट से कहता हूँ कि आप ये देखिए कि आपको क्या चाहिए और आपके पास क्या है, और जिस चीज़ की कमी है हमें उतने पे ही काम करना है। यूपीएससी के लिए जनरली लोग बोलते हैं, आप नॉर्मली आप जाइए किसी से बोलिए कि मेरा मन है कि मैं यूपीएससी करना चाहता हूँ, तो सबसे पहले पर्सन आपको ये बोलेगा कि पाँच साल का समय है आपके पास। सबसे पहली बात बंदा ही बोले, क्योंकि इसका रिजल्ट अनप्रेडिक्टेबल है।
अनप्रेडिक्टेबल है, बहुत समय लग जाता है बच्चे को।
जी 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 मैम, जी मैम, बिल्कुल।
और जो लोग पता है आप आप पोस्ट ग्रेजुएशन करते करते कर रहे थे, एक हिम्मत थी कि यार मैं कॉलेज कर रहा हूँ, कुछ तो कर रहा हूँ ना। जो बच्चा ऐसे ही आ जाता है ना बिना डिग्री करने या कुछ करे, वो फिर है ना वो कहता है अरे इतना समय भी लग गया, तीन साल हो गए, दोस्त लग गए वहां पे नौकरी में, वो पढ़ाई कर रहा है, वो आगे बढ़ रहा है, मैं क्या कर रहा हूँ यूपीएससी में बार साल बार साल फेल होता जा रहा हूँ।
बिल्कुल।
तो पढ़ाई के साथ करें, तथास्तु पे करें, कहीं और करें, इंग्लिश से करें, जहाँ से करें, लेकिन पढ़ाई करते करते, डिग्री करते करते करें।
हाँ, जहाँ
ये बहुत अच्छी बात है कि आपने ये बात कभी एक एग्जाम्पल सेट किया कि तू पढ़ाई करते करते या ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन करते करते भी सिविल सर्विसेज को क्लियर किया जा सकता है।
हाँ मैम हो सकता है। मैम मेरा एक टारगेट था, जब मैं जेएनयू आया तो जेएनयू मेरा इंटीग्रेटेड फाइव इयर्स का ये कोर्स है जिसमें बीए और एमए हम साथ में पूरा करते हैं रशियन लैंग्वेज में। तो मुझे पता था कि पाँच साल के बाद मैम एमए के बाद में डायरेक्ट मुझे जॉब नहीं मिल पा रहा है, उसके लिए मुझे नेट जेआरएफ निकालना होगा और उसके बाद भी असिस्टेंट प्रोफेसर का जॉब कहाँ आएगा, कहाँ लगेगा, और फिर फिर पीएचडी में पाँच साल और, है ना। और फिर मैम मुझे जॉब चाहिए, मेरी फैमिली कंडीशन ठीक नहीं है। वो मैंने टारगेट सेट किया कि पाँच साल में कैंपस से निकलना है, बैग लगाना, सीधा लवासना के लिए पैकिंग करनी है। ये टारगेट लेके मैम मैं चला हूँ और मुझे करना ही था हर हालत में, क्योंकि इसके बाद में मेरे पास कोई रास्ता नहीं है। लेकिन बी प्लान भी होना ज़रूरी है, तो नेट जेआरएफ भी नहीं छोड़ सकते थे, तो उसका भी मैंने साथ साथ प्रिपरेशन उसका भी रखा। और मेरे इंटरव्यू से पहले चौबीस अप्रैल को मेरा इंटरव्यू था, उससे एक महीने पहले मेरा जेआरएफ का रिजल्ट आया, उसमें सर सिलेक्शन हुआ, मेरा बी प्लान मेरे पीछे खड़ा हुआ। फिर इंटरव्यू के लिए मुझे और ज़्यादा मोटिवेशन मिला, मैं और ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो गया और इंटरव्यू में बहुत अच्छा गया। पैनल मेंबर्स जब मैं बाहर निकला तब सभी के चेहरे पे स्माइल थी और सभी बहुत खुश थे, सबने मुझे बेस्ट विशेष दिए। और इंटरव्यू देके मैं मैं बाहर निकला तो मैं समझ गया था कि कुछ तो अच्छा होने वाला है।
नहीं तो आप कॉन्फिडेंट भी हैं और खुश व्यक्ति है ना।
जी जी मैम जी।
और उस, जो व्यक्ति मुझे लगता है जो खुश रहता है ना, वो आज नहीं तो कल नहीं तो परसों सफल हो जाता है, है ना।
हाँ बिल्कुल मैम बिल्कुल।
तो मैं, मेरे को ना ये जो राजेंद्र नगर में ना ज़ॉम्बीज कई बार घूमते मिल जाते हैं। <laughs> मैं अक्सर उनको ऐसा बोलती हूँ, यार इतने की बस किस बात के लिए दुखी हो, पढ़ाई करनी है पढ़ाई कर लो। अब उसको उसका बर्डन ले, पता है ये एक बड़ी परेशानी है जो मुझे महसूस होती है कि पढ़ना सब चाहते हैं, पढ़ बहुत कम रहे हैं, है ना, बोझ लिए फिर रहे हैं कि पढ़ना है पढ़ना है।
बिल्कुल बिल्कुल वो जी जी। हाँ मैम एक्चुअली मैम पढ़ना भी नहीं है। हमारे यहाँ का सिस्टम, एजुकेशन सिस्टम को इस तरीके से जो बच्चे समझ पा रहे हैं कि उनको एक पेपर चाहिए जिस पे लिखा हो कि now you are passed और क्वालिफाइड। एग्जैक्टली जो रियलिटी है मैं वो बता रहा हूँ,
बिल्कुल बिल्कुल, वो जो उसके पीछे की जो मेहनत है ना कि भैया आप पढ़ाई करो, आपको टेस्ट लिखना है, आपको करेक्शन करनी है, एनालिसिस करना है कि भाई मेरा ये क्वेश्चन क्यों गलत हो गया, वो एनालिसिस नहीं करनी है ना।
वो नहीं करना चाहते। बिल्कुल मैम।
वो चाह रहे हैं कि बस कोई ना कोई एक, एक चमत्कार सा हो जाए, क्या कहते हैं ना वो आशीर्वाद मिल जाए।
लोग बोलते हैं, मतलब बच्चे मुझसे, बच्चों ने मुझसे ये भी सवाल किए कि भैया कौन कौन सी किताबें आपने पढ़ी? तो मैंने बोल बोला कि बाबू हमने किताबें नहीं पढ़े, हमने लोगों से शिक्षा ली है, हम लोगों से ज़्यादा मिले हैं। मेरी अपनी स्ट्रेटजी रही है। मैं मैम हर बच्चे को यही बताता हूँ कि आपको अपनी स्ट्रेटजी खुद बनानी है। मैं कैंपस में हॉस्टल में रहता हूँ, मेरे पास सर दो ही काम है, एक स्टडी करना और अपनी ज़िंदगी को अच्छे तरीके से जीना। चौबीस घंटे सबके पास है, मेरे पास है। मैंने उन्हीं चौबीस घंटों में पूरा प्रॉपर शेड्यूल बनाया कि मुझे रशियन लैंग्वेज को भी पढ़ना है, न्यूज़पेपर भी डेली दो घंटे देने हैं, और सोशोलॉजी ऑप्शनल है, उसको भी लेके चलना है और जीएस का भी प्रिपरेशन करना है। तो सबका एक टाइमिंग फिक्स किया कि हाँ 9 टू 1 तो सेंटर का टाइम है ही, उसके बाद में 1 से 2 खाना खाना है और 2 से 3 आराम करना है, क्योंकि बॉडी को रिलैक्सेशन बहुत ज़रूरी है। 3 बजे उठना है, न्यूज़पेपर उठाना है, 5 बजे तक न्यूज़पेपर कंप्लीट किया, फिर बाहर गए, चाय पी के आए, दोस्तों से मिले, 6 बज गए। फिर 6 बजे सोशोलॉजी उठाई और घंटे 2 घंटे 8 साढ़े 8 बजे तक सोशोलॉजी पढ़ी, फिर खाना खाया, फिर आराम से घर पे बात करना है या दोस्तों से मिलना है। 10 बजे फिर बैठ गए पढ़ने के लिए, फिर जो भी पढ़ना हुआ 2 बजे तक, 2:30 बजे तक पढ़े, फिर सो गए। ये मतलब मेरा जनरली रूटीन रहा।
शेड्यूल रहा आपका।
जी, जी, जी मैम। और जिस दिन नहीं मन किया तो ऐसा नहीं कि अ, आज अगर न्यूज़पेपर नहीं फॉलो कर पाए, छूट गया, तो मैं टेंशन नहीं लेता, कोई बात नहीं, छूट गया, छूट गया, अगले दिन का द- देखेंगे।
नहीं, नहीं, इतना मुझे लग नहीं रहा, आपकी मेहनत मुझे साफ नजर आ रही है।
<laughs>
भाई जरा हल्का सा कैमरा घुमा के दिखाओ हमारे सूरज की मेहनत। है ना? अगर किसी बच्चे को लग रहा हो कि यूपीएससी एग्जाम ऐसे ही निकल जाता है, तो ये देखो दीवार पर भी क्या-क्या लिखा हुआ है। ये दीवार पर प्रैक्टिस हुई है, पेंट करा दिया क्या किसी ने?
ठीक है। या, ये मैम चार्ली चैपलिन का एक स्पीच है, चार्ली चैपलिन को तो आप जानते होंगे।
अच्छा, हाँ, हाँ, हाँ।
तो उन्होंने जो डिक्टेटर मूवी है, जो हिटलर का रोल किया है, तो उसमें उन्होंने एक एंड में एक स्पीच दी है, है ना।
हाँ, हाँ, हाँ।
मैं हिटलर से इंस्पायर बिल्कुल नहीं हूँ <laughs> लेकिन वो स्पीच मुझे काफ़ी अच्छा लगा, तो वो स्पीच काफ़ी अच्छा है और यूट्यूब पर भी अवेलेबल है। तो एक सोसाइटी को एक ह्यूमैनिटी का मैसेज है पूरी स्पीच में। तो मेरे ऐसे ही मन में आया, तो मैं भी बैठा हुआ था, मैंने मार्कर उठाया और लिखना शुरू किया और पूरा लिख दिया। मेरे दोस्त लोग आए, वो तो बोले कि क्या हो गया इसको, ये क्या लिखे जा रहा है। लेकिन मेरा जो मन करता है मैम, मैं वो काम ज़रूर करता हूँ और, और जो सही रहता है और मेरे मन में है तो मैं वो काम कर देता हूँ।
इतनी सी तो जिंदगी है, है ना, उसमें जो करने का मन है वो भी नहीं किया।
हाँ मैम बिल्कुल, मुझे पता है कि बिल्कुल बिल्कुल मैम बिल्कुल। अब जैसे यूट्यूब का कोई लेक्चर देख, आप लोग चाय लीजिए, चाय दीजिए सब लोग को,
तो सूरज ने हमें जेएनयू की चाय भी पिलाई है।
चाय ठंडी हो जाएगी फ़ायदा। हाँ मैम, हम पहले आप लोग
तो सूरज एक बात बताइए मुझे
जी मैम।
कि ठीक है, ये सब स्ट्रैटेजी तो आपसे ना बहुत लोगों ने पूछी होगी और पूछेंगे भी, लेकिन एक इमोशनल मैनेजमेंट है जो जीवन में बड़ा ज़रूरी होता है, है ना।
जी। हम्म। जी।
जो कभी-कभी ऐसे मोमेंट्स भी आते होंगे तो लगता होगा कि यार भगवान ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, है ना। हमारा अक्सर कुछ भी हमारे साथ तो थोड़ी सी भी जीवन में परेशानी आ जाती है ना, तो सबसे पहला सवाल हमारा होता है कि हम ही क्यों?
हम ही क्यों?
तो कभी ऐसा सवाल आया और तो उसे आपने कैसे कोप अप किया?
मैम सवाल एक बार नहीं, हज़ारों बार आया और जवाब एक ही था कि ऊपर वाला कुछ ही लोगों को चूज़ करता है, उसने मुझे चूज़ किया। और जब ऊपर वाला किसी को चुनता है तो रास्ते आसान थोड़ी बनाता है। राम को राम हम इसलिए नहीं बोलते कि वो एक राजा के यहाँ पैदा हुए, उन्होंने चौदह साल वन में संघर्ष किया, इसलिए आज हम उनको राम बोलते हैं।
वाह! बिल्कुल सही, बिल्कुल, बिल्कुल सही।
ना मैम, तो चैलेंजेस आते हैं और कभी-कभी तो ऐसा लगता है कि अब तो मेरा ना रहना रहने से ज़्यादा बेहतर है। हम सभी के जीवन में ऐसे ऐसे कभी मोमेंट्स आते हैं, हमारे पास सर किसी चीज़ की कोई कमी नहीं रहती, फिर भी हमको लगता है कि हमारे पास कुछ नहीं है और हम हार मान लेते हैं। हम आए दिन हम न्यूज़पेपर को फॉलो करते हैं, यूपीएससी के प्रिपरेशन में करना ही पड़ता है। हम देखते हैं कि आ, किसी सिविल इंजीनियर ने ट्रेन से कूद के जान दे दी, या कोई गंगा जी में कूद गया, या उसने सुसाइड कर लिया। और जब उनका बैकग्राउंड आता है तो मालूम होता है वो अच्छी फैमिली से बिलोंग करते हैं, अच्छे एजुकेटेड है, अच्छी जगह पोस्टेड है, फिर भी वो हार जाते हैं अपनी ज़िंदगी से।
ये बहुत ज़रूरी है।
क्यों? जी मैम, एग्जैक्टली।
क्यों हार रहे हैं?
मैं मेरा मैम यही तो मेरा एक पहला गोल था कि सोसाइटी में पहला मैसेज तो यही देना है कि हारना नहीं है, कुछ भी हो जाए एक हारना नहीं है, अपने आप को एक जिम्मेदार नागरिक बनाना है। हम आज देश और दुनिया में सबसे तेज़ी से आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, चाहे वो टेक्नोलॉजी के फील्ड में हो या फिर हमारे कल्च कल्चर के फील्ड में हो या किसी भी फील्ड में हो, आज हम आगे बढ़ते जा रहे हैं। लेकिन जो यूथ है हमारा वो थोड़ा सा घबराया हुआ है कि उसको एक उम्मीद नहीं दिख रही है। तो मेरा बस यही था कि मैं उसमें एक जोश देना चाह रहा था और मैंने दिया भी है। आज पूरा हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा मुझसे मोटिवेट है और मेरा वो सबसे यही कहना है कि मैं अकेला सूरज हूँ, मैंने एक रास्ता बनाया है, आप 140 करोड़ लोग हैं, आप 140 करोड़ रास्ते बनाइए और 140 करोड़ तरीके से भारत का नाम रोशन कीजिए।